श्री राधा कृष्णाय नमो नमः। सर्वप्रथम मैं भगवान श्री राधा कृष्ण के चरण कमलों की वंदना करता हूँ। आप सभी भक्तजनों को भी सादर नमस्कार करता हूँ। श्री गर्ग संहिता के मथुरा खंड के पिछले कथा में हमने श्रवण किया था कि किस प्रकार भगवान श्री कृष्ण बलराम ने कंस के सभा में चाणूर मुष्टिक नामक कई पराक्रमी मल्लों से युद्ध करके उनका वध किया। कुवलयापीड़ नामक हाथी का भी वध किया और अंत में कंस का वध करके उनका उद्धार किया। आज की कथा में हम श्रवण करेंगे कि किस प्रकार भगवान श्री कृष्ण वसुदेव और देवकी को बंधन से मुक्त करते हैं। श्री कृष्ण और बलराम जी का गुरुकुल में विद्या अध्ययन के लिए जाना तथा गुरु दक्षिणा के रूप में गुरु के मरे हुए पुत्र को यमलोक से लाकर उन्हें सौंपना और श्री अक्रूर को हस्तिनापुर भेजना तथा कुब्जा के मनोरथ को पूर्ण करने की सुंदर और दिव्य कथा का श्रवण करेंगे। कथा इस प्रकार से प्रारंभ होती है। श्री नारद जी कहते हैं, कंस के वध पश्चात भगवान श्री कृष्ण और बलराम साक्षात वृष्णिवंशियों से घिरे हुए देवकी और वसुदेव के समीप गए। नरेश्वर अपने दोनों पुत्रों को देखकर उन दोनों के बंधन उसी प्रकार स्वतः ढीले पड़ गए जैसे गरुड़ को आया देख नागपाश के बंधन स्वतः खुल जाते हैं। बलराम सहित श्री हरि ने माता पिता को अपने प्रभाव के ज्ञान से संपन्न देख तत्काल अपनी माया फैला दी, जो बलपूर्वक जगत को मोह लेने वाली है। बलराम और कृष्ण मेरे पुत्र है, ये जानकर वसुदेव जी मोह से व्याकुल हो गए और आँसू बहाते हुए देवकी के साथ सहसा उठकर उन्होंने दोनों पुत्रों को हृदय से लगा लिया। तब विष्णु वंशियों से घिरे हुए श्रीहरि ने उन दोनों को आश्वासन दे अपने नाना उग्रसेन को मथुरा का राजा बना दिया। कंस के भय से दूसरे देशों में भागे हुए यादव को बुलाकर भगवान ने प्रेम पूर्वक उन्हें यदुपुरी में कुटुंब सहित रहने के लिए स्थान दिया। गोपगणों के साथ अपने घर को जाने के लिए उद्दत नंदराज को प्रणाम करके बलराम सहित श्री कृष्ण ने उन्हें अपनी माया से मोहित सा करते हुए कहा, तात, अब आप इस मथुरापुरी में निवास कीजिए। यदि आपके मन में यहाँ से जाने की इच्छा उठ खड़ी हुई हो तो जाइए। मैं भी यदुवंशियों की व्यवस्था करके भैया बलराम के साथ आपके पास आ जाऊंगा। श्री नारद जी कहते हैं, राजन, इस प्रकार बलराम और श्री कृष्ण के द्वारा पूजित एवं सम्मानित नंदराज वसुदेव जी को हृदय से लगाकर प्रेमातुर हो व्रज को चले गए। वसुदेव जी ने श्री कृष्ण के जन्म नक्षत्र पर जो पहले दस लाख गोदान करने का संकल्प किया था, उसे पूरा करने के लिए उतनी गौओं को वस्त्र और मालाओं से अलंकृत करके ब्राह्मणों को दे दिया। फिर धर्मज्ञ वसुदेव ने गर्गाचार्य को बुलाकर श्री कृष्ण और बलभद्र का विधिवत यज्ञोपवीत संस्कार करवाया।
तदंतर समस्त विद्याओं का अध्ययन करने के लिए उद्यत हो परमेश्वर बलराम और श्री कृष्ण साधारण जनों की भांति गुरु संदीपनी के पास आए। गुरु की उत्तम सेवा करके दोनों माधवों ने थोड़े ही समय में सारी विद्याएँ पढ़ ली और वे दोनों समस्त विद्वानों के शिरोमणि हो गए। तत्पश्चात वे दोनों भाई हाथ जोड़कर गुरु जी की दक्षिणा देने के लिए उद्यत हुए। उस समय उन ब्राह्मण गुरु ने उन दोनों से दक्षिणा में अपने मरे हुए पुत्र को मांगा। तब वे दोनों भाई सुनहरे साज सामानों से युक्त रथ पर आरूढ़ हो मन इंद्रियों को वश में रखते हुए प्रभास तीर्थ में समुद्र के निकट आए। दोनों ही भयानक पराक्रमी थे। उन्हें आया जान समुद्र तत्काल कांप उठा और रत्नों की उत्तम भेंट ले आकर दोनों हाथ जोड़ उनके चरण प्रांत में पड़ गया। उससे भगवान ने कहा, तुम मेरे गुरुदेव के पुत्र को शीघ्र ही लौटा दो। तुमने अपनी प्रचंड लहरों के घटाटोप से उन ब्राह्मण बालकों का अपहरण कर लिया था। समुद्र बोला, भगवान देवेश्वर, मैंने उस ब्राह्मण बालक का अपहरण नहीं किया है। उसका हरण तो शंख रूपधारी असुर पंचजन ने किया है। वह बलिष्ठ दैत्यराज सदा मेरे उदर में निवास करता है। देव, वह देवताओं के लिए भी भयंकर कारक है, अतः आपको उससे जीत लेना चाहिए। श्री नारद जी कहते हैं, समुद्र के यो कहने पर भगवान श्री कृष्ण ने अपनी कमर में दृढ़तापूर्वक वस्त्र बाँध दिया और वे भयंकर शब्द करने वाले उस समुद्र में बड़े वेग से कूद पड़े। विदेहराज, त्रिलोकी का भारण धारण करने वाले श्री कृष्ण ने के कूदने से वह समुद्र इस प्रकार अत्यंत कामने लगा, मानो वज्रकूट गिरी के द्वारा उसे मथ डाला गया हो। तब वीर पंचजन दैत्य युद्ध करने के लिए सहसा श्री कृष्ण के सामने आया। उसने माधव पर अपना शूल चला दिया, किंतु उस शूल को हाथ में लेकर श्री कृष्ण ने उसी के द्वारा उस पर आघात किया। इस आघात से मूर्छित हुआ वह समुद्र में गिर पड़ा। फिर सहसा उठकर कुछ व्याकुलचित हुए पंचजन ने देवेश्वर श्री हरि को इस प्रकार अपने मस्तक से मारा, मानो किसी सर्प ने पक्षीराज गरुड़ पर अपने फन से प्रहार किया हो। तब साक्षात परिपूर्णतम भगवान श्री कृष्ण ने कुपित होकर बड़े वेग से उसके मस्तक पर मुक्का मारा। श्री कृष्ण के मुक्के की मार से तत्काल उसके प्राण पखेरु उड़ गए। विदेहराज उसके शरीर से निकली हुई ज्योति घनश्याम श्री कृष्ण में लीन हो गई। इस प्रकार पंचजन को मारकर और उसके शरीर से उत्पन्न शंख को साथ ले हुए श्री कृष्ण सहसा महासागर से निकले और रथ पर आ बैठे। तदंतर मनोहर बलराम और श्री कृष्ण वायु के समान वेगशाली रथ के द्वारा यमराज की विशाल पुरी संयमनी में गए।
वहाँ उन्होंने मेघ गर्जना के समान भयंकर लोक प्रचंड पंचजन्य की ध्वनि सब ओर फैला दी। उसे सुनकर सभासदों सहित यमराज कांप उठे। यमपुरी के चौरासी लाख नरकों में पड़े हुए पापियों से जिन जिन के कानों में वह ध्वनि पड़ी, वे सब के सब मोक्ष पा गए। यमराज उसी क्षण पूजा और उपहार की सामग्री लेकर श्री कृष्ण बलराम के चरण प्रांत में आ गए। वे उनके तेज से पराभूत हो गए थे, अतः हाथ जोड़कर बोले। श्री यमराज ने कहा, हे हरे, हे कृपा सिंधु, हे महाबली बलराम, आप दोनों असंख्य ब्रह्मांडों के अधिपति तथा परिपूर्णतम परमेश्वर हैं। आप दोनों देवता, पुराण पुरुष, सबसे महान, सर्वेश्वर तथा संपूर्ण जगत के लोगों के अधीश्वर हैं। आज भी आप दोनों सबके ऊपर विराजमान है। परमेश्वरों, आप अपनी वाणी द्वारा हमें आज्ञा दे कि हमें क्या सेवा करनी चाहिए। श्री भगवान बोले, महामते लोकपाल यम, मेरे गुरुपुत्र को ले आओ और मेरी वाणी का आदर करते हुए कहीं भी न्यायोचित रीति से राज्य करो। श्री नारद जी कहते हैं, राजन, उसी समय यमराज ने गुरुपुत्र को ले आकर श्री कृष्ण के हाथ में सौंप दिया। फिर साक्षात श्री हरि उसे लेकर अवंतिकापुर में आए और उन्होंने श्री गुरु को उनका वह शिष्यपुत्र समर्पित कर दिया। फिर गुरु के आशीर्वाद से संभवित हो उन दोनों भाइयों ने हाथ जोड़कर उन्हें प्रणाम किया और वे रथ पर चढ़कर मथुरापुरी आ गए। वहां यदुवंशी ने उनका बड़ा सम्मान किया। एक दिन समस्त कारणों के भी कारण श्री कृष्ण अपने भक्त पांडवों का स्मरण करते हुए बलराम जी के साथ अक्रूर के घर गए। नरेश्वर, अक्रूर सहसा उठकर खड़े हो गए और बड़ी प्रसन्नता के साथ उन्हें हृदय से लगाकर षोडश उपचारों द्वारा उनका पूजन करके हाथ जोड़ सामने खड़े हो गए। उनका मनोरथ पूर्ण हो चुका था। उन्होंने प्रेमानंद के आंसू बहाते हुए उनसे कहा। श्री अक्रूर जी बोले, प्रभुओं, जिन्होंने मार्ग में मैंने जो कुछ कहा था या सोचा था वह सब पूर्ण कर दिया। उन्हीं आप दोनों बलराम और श्री कृष्ण को मेरा नित्य बारंबार नमस्कार है। आप दोनों समस्त लोकों में सर्वाधिक सुंदर हैं, जनभूषणों में भी उत्तम है, संपूर्ण जगत को बाहर और भीतर से भी प्रकाशित करने वाले हैं। इस समय गौ, ब्राह्मण, साधु, वेद, धर्म तथा देवताओं की रक्षा के लिए आप दोनों यदुकुल में अवतीर्ण हुए हैं। परिपूर्णतम तेजस्वी आप दोनों परमेश्वर कंसादि दैत्यों का विनाश करने के लिए गोलोक धाम से भारतवर्ष के भूमंडल में पधारे हैं। मैं नित्य निरंतर आप दोनों को प्रणाम करता हूँ।
श्री भगवान बोले, आप हमारे बड़े बूढ़े गुरुजन और धैर्यवान हैं। मैं आपके आगे बालक हूँ महामते। संत पुरुष कभी अपनी बड़ाई नहीं करते। दानपते, पांडवों का कुशल समाचार जानने के लिए आप शीघ्र हस्तिनापुर जाइए और वहाँ उन सबसे मिलजुल कर लौट आइए। श्री नारद जी कहते हैं, राजन, इस समय अक्रूर से यो कहकर समस्त कार्यों का संपादन करने वाले भक्तवत्सल भगवान श्री कृष्ण बलराम जी के साथ वसुदेव जी के भवन में लौट आए। उधर अक्रूर कौरवेंद्रपुरी हस्तिनापुर में जाकर पांडवों से मिले और पुनः वहाँ से लौटकर उन्होंने श्री कृष्ण से सारा समाचार कह सुनाया। अक्रूर ने कहा, भगवान, पांडव लोग कौरवों के दिए हुए दुख भोग रहे हैं। आप दोनों के सिवा दूसरा कोई भी उनकी सहायता करने वाला नहीं है। पांडु के मर जाने पर पृथा के सभी पुत्र आप दोनों के चरणारविंदों में ही चित्त लगाए बैठे हैं। श्री नारद जी कहते हैं, राजन, अक्रूर जी के मुख से यह समाचार सुनकर भगवान श्री कृष्ण ने कौरवों का आधा राज बलपूर्वक पांडवों को दे दिया। तदंतर अपनी कही हुई बात को याद करके भगवान श्री कृष्ण उद्धव को साथ ले कुब्जा के महामंगल संयुक्त भवन में गए। श्री हरि को आया देख परम रूपवती कुब्जा ने तुरंत ही भक्ति भाव से पाद आदि उपचार समर्पित करके अपने प्राणवल्लभ का पूजन किया। कुब्जा के उत्तम भवन की दीवारों में सोने और रत्न जड़े थे। उस रूपवती रमणी के साथ श्रीहरि उसी प्रकार शोभित हुए जैसे वैकुंठ धाम में रमा के साथ रमापति विष्णु शोभा पाते हैं। राजन, साक्षात परिपूर्णतम भगवान श्री कृष्ण स्वयं जिस सौरंध्री के पति हो गए, उसका महान तप कैसा आश्चर्यजनक है। विदेहराज, वहाँ लीला से मानव शरीर धारण करने वाले भगवान श्री हरि आठ दिनों तक टिके रहकर नौवें दिन वसुदेव जी के भवन में लौट आए। विदेह नरेश, मथुरा में इस प्रकार जो श्री कृष्ण का चरित्र है, वह समस्त पापों को हर लेने वाला, पुण्यदायक तथा आयु की वृद्धि का उत्तम साधन है। वह मनुष्यों को चारों पदार्थ देने वाला तथा श्री कृष्ण को भी वश में कर लेने वाला है। तुमने जो कुछ पूछा था वह सब मैंने तुमसे कह सुनाया। इस प्रकार से आज की यह उत्तम दिव्य लीला कथा यहीं संपन्न होती है। कथा श्रवण करने के लिए और अपना बहुमूल्य समय देने के लिए आपको धन्यवाद। श्री राधा कृष्णाय नमो नमः।